नमस्कार दोस्तों बिहार एक्स्ट्रेस में आप सभी का स्वागत है दोस्तों पूर्व रेल मंत्री स्वरगिये ललित नरायन मिश्र की पुन्निति थी समारो फोडवीस गंज में जो अस्मारक अस्थल बना हुआ है ललित नरायन मिश्र रेल मंतरी का वहाँ पर मनाया गया और समारो की तस्वीर आप यहाँ पर देख सकते हैं यह 48 वाँ पुन निति थी समारो का आयोजन जहोग किया गया था फोड़ीस गंज रेलवे एस्टेशन के पड़ी सर में और पूर्वीरेल मंतरी स्वर्गे ललित नरायन मिश्र की मौत समस्ती पूर एस्टेशन पर जब वो एक सभा को संबोधित कर रहे थे और तभी अचानक स्टेश पर बम धमाका होता है और उसमें बुरी तरह जखमी हो जाते हैं जिसके बाद वहां से उनको दानापूर रेलवे होस्पीटल ले जाया जाता है लेकिन बलड इतना निकल चुका था कि रास्ते में ही उनकी मौत हो जाती है और बताया जाता है कि समस्ती पूर से जो सोची समझी साजिस पताई जाड़े थी लेकिन क्या था इसका केस जो है वो 2014 में कलोज हुआ है इस बम धमाके की और ललित नर्यान मिश्र का जो केस था वो 2014 में फैनल जो हो गया खेर ये एक लंबी कहानी थी किसकी साजिस थी नहीं थी ये मुझे नहीं पता लेकिन जो लल मुझूद थे आयोजक करता थे वो आफताव आलम अध्यक्ष और उसके अलावा मौलाना मुस्ताक अहमद मेमोरियल सोसाइटी फोरबीस गंज के यहाँ पर जो है मौझूद थे और उसके साथ साथ बहुत साड़े यहाँ पर जो है गरामीन भी मौझूद थे वहाँ के लो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और चैनल पे नहीं चैनल को सब्सक्राइब करके पेलेकन को प्रेस कर देजे ताकि इस तरह के अपडेट जो आपको मिलती रहे तो चलिए इस वीडियो को यहाँ प्रेंड करते हैं आपसे मिल